Hello friends, welcome back to Shana's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पालक पनीर बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है और इस रेसिपी में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है। तो जितनी ये टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है उतनी ही हेल्दी भी है। पालक और पनीर की हेल्थ बेनिफिट्स तो आप सब जानते ही होंगे। तो अगर आपके बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते तो एक बार आप इस डिश को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पालक पनीर बनाने की रेसिपी। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये जो वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्रिप्शन का बटन है उस पर क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और बाजू में जो बेल आइकॉन है, घंटी वाला बटन, उसको भी क्लिक करके ऑन कर ले ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। और ये सब बिल्कुल फ्री है। Thank you. तो पालक पनीर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे पालक के पत्ते लिए हैं। ये करीब 250 ग्राम पालक के पत्ते हैं और इन्हें मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इन पालक के पत्तों को ब्लांच करेंगे। यहाँ पे मैंने एक पॉट में पानी रखा है बॉईल होने के लिए और जैसे ही पानी बॉईल हो जाएगा हम इसमें पालक के पत्ते ऐड करेंगे। हमें पालक के पत्तों को 2 से 3 मिनट के लिए पानी में बॉईल करना है। इसे बहुत देर तक हमें नहीं पकाना है, नहीं तो पालक के पत्तों का कलर डार्क हो जाएगा और आपके पालक पनीर का जो कलर है वो अच्छा नहीं आएगा। तो इस टिप को आप ज़रूर याद रखें। तो ये देखिए, मैंने 2 मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे पकाया है और अब हम इसे निकाल लेंगे पानी में से और इसे अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा ठंडा पानी ऐड करेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाए और ओवर कुक ना हो। अब हम इसकी प्यूरी बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक ब्लेंडिंग जार लिया है और इसमें हम इस पालक के पत्तों को ऐड करेंगे। अब इसे हम साइड में रख देते हैं ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और तब तक हम पालक पनीर के आगे की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे एक पैन रखा हुआ है और उसमें मैं 2 से 3 बड़े चम्मच तेल ऐड करूँगी। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ा चम्मच ज़ीरा, 2 से 3 हरी मिर्च, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, और 1 इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। अगर आपके पास अदरक लहसुन की पेस्ट है तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे साबुत ही ऐड किया है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए सौते करेंगे और उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और उसे रफली चॉप किया है। इसे एकदम बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। अब इस सबको हम तब तक सौते करेंगे जब तक हमारे प्याज का कलर है वो हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। तो ये देखिए हमारे प्याज का कलर वो हल्का सा चेंज हो गया है और ये ट्रांसलूसेंट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज़ के टोमेटोज़ बारीक कटे हुए और इसे भी हम तब तक पकाएंगे जब तक टोमेटोज़ सॉफ्ट नहीं हो जाते। आप चाहिए तो इसे ढककर भी पका सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसे ओपन ही पकाया है। और गैस की फ्लेम को आप मीडियम पे ही रखें। तो ये देखिए टोमेटोज़ हल्के से गल गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे भी ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब तक ये ठंडा हो जाता है हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम्स ऑफ पनीर लिया है और उसे इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे छोटी सी कढ़ाई ली है और उसमें 2 छोटे चम्मच तेल ऐड किया है। अगर आप तेल नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इसकी जगह पे बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तेल को हमें हल्का सा गर्म होने देना है और फिर हम इसमें पनीर की क्यूब्स ऐड करेंगे और इसे दोनों साइड से टर्न करते हुए हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये है हमारी टिप नंबर 2। वैसे आप बिना फ्राई किए हुए भी पनीर को ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये इस तरह से और टेस्टी हो जाता है। इसी तरह से हम बाकी के पनीर के क्यूब्स को भी फ्राई कर लेंगे और इसे निकाल कर हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे जो हमने मसाले रखे थे ठंडे होने के लिए वो बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन दोनों को एक साथ पीस लेंगे, यानी इसकी प्यूरी बना लेंगे। इसे पीसते वक्त आप ध्यान रखें कि इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। बिना पानी ऐड किए ही हम इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है अच्छे से और ये बहुत ही फाइन प्यूरी बनी है और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अगर आपकी ग्रेवी बहुत ही थिक है और अच्छे से ग्राइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको ग्राइंड कर सकते हैं। अब इसे भी हम साइड में रख देते हैं और पालक पनीर के लिए हम तड़के की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेम पैन लिया है जिसमें हमने प्याज और टमाटर की ग्रेवी बनाई थी। आप चाहिए तो अलग पैन में भी बना सकते हैं। अब इसमें मैं 1 बड़ा चम्मच तेल ऐड करूँगी और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। आप तेल की जगह पर अगर बटर यूज़ कर रहे हैं तो ग्रेवी और भी टेस्टी बनेगी। तेल हल्का सा गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम इन सारे मसालों को ऑयल में फ्राई कर लेंगे। सिर्फ 1-2 सेकंड के लिए ही फ्राई करना है। उसके बाद हम इसमें पालक की पेस्ट ऐड करेंगे जो हमने बनाकर रखी हुई थी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप मिक्स करते वक्त गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर रखिए। उसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पैन को कवर करेंगे और इसे 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। 2 मिनट हो गए हैं और अब हम पैन को ओपन कर लेते हैं। ये देखिए हमारी ग्रेवी अच्छे से कुक हो गई है। इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी सब कुछ पका हुआ ही है। यहाँ पे हम ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को चेक करेंगे तो मेरे हिसाब से मुझे ये थोड़ी सी थिक लग रही है, तो मैं यहाँ पे इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें एक हल्का सा बॉयल आने देते हैं और अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे जिसको हमने फ्राई करके रखा हुआ था। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। पनीर ऐड करने के बाद आप इसे हल्के हाथों से ही मिक्स करें, नहीं तो पनीर के क्यूब्स है वो टूट सकते हैं। अब हम इसमें रेसिपी का लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे और वो है कसूरी मेथी, ड्राई कसूरी मेथी। इसको हमने हल्का सा टॉस कर लिया है तवे पे और अब हम इसको हाथों से क्रश करके ग्रेवी में ऐड करेंगे। अब हम इसे हल्के से मिक्स कर लेंगे और पैन को फिर से ढक देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए और कुक करेंगे। इससे जो पनीर है उसमें भी ग्रेवी का फ्लेवर आ जाएगा। 2 मिनट हमने इसको ढककर पकाया है और ये देखिए हमारा पालक पनीर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। इसे मैंने गार्निश किया है थोड़े से ग्रेट की हुई चीज़ के साथ। आप चाहिए तो इसके ऊपर से थोड़ी सी फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और इस रेसिपी से रिलेटेड आपको जो भी डाउट्स है आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इस रेसिपी को आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए। आप इसे अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे या फिर अपने Facebook पेज पे भी शेयर कर सकते हैं। Thank you.